फलाफल सही में है एक पारमपारिक अराबिक खाना ये फेगेटरियन फ्रिटर्स खाये जाते हैं हमस के साथ या तो फिर पीटा ब्रेड में फिलिंग के तौर पे रखते हैं आज की स्पाइस बॉक्स में मैं आपको दिखाऊंगी कैसे बनाना है फलाफल पराने के लिए फलाफल हमें चाहिए छोले, प्याज, धनिया के पत्ते, ब्रेट क्रम्स, जीरा, लाल मिर्च पाउडर, लैसुन, काली मिर्च, नीबू कारस, थोड़ा बेकिंग सौडा और सॉल्ट तो मैं पीस लूँगी छोले और दूसरी सामगरी को साथ में मिक्सी में अब भी हो सकते हैं छोले को पूरी रात या तो फिर आप कैंट छोले भी इस्तमाल कर सकते हैं अब डालेंगे धनिया के पत्ते, प्याज, थोड़ा सा नमक, ये लगबग आदा चमबच नमक है थोड़ा सा काली मिर्च, आदा चमबच लगबग, आदा चमबच लाल मिर्च पाउडर, एक चमबच भरके पिस्से होए लैसुंगी कलियां, जीरा, एक चमबच और एक निमु का रस, तो छोले और बाकी की सामकरिय पिस्च चुकी है, हम इसको जार में से निकाल करके एक बोल में रख लेंगे, मेरे पास यहां पर पिसवा मिर्चन तैयार है, अब हम इसमें डालना शरू करेंगे, ब्रेट क्रम्स, और बेकिंग सोड़, मिला लेंगे सब कुछ अच्छे से, अब हम इसमें से बनाएंगे छोटे बॉल्स, या तो फिर कटलेट्स, और फिर इसको फ्लैट करेंगे ऐसे, कटलेट के शेप में इस प्रकार से, एक बार फिर को कटलेट के आकार में बना ले, ऐसे हम इनको तेल में रखेंगे तलने के लिए, अगर ये चिकना हो जाता है, तो आप इसमें डाल सकते हैं ब्रेड क्रम्स थोड़े से, हम इनको तल लेंगे जब तक हो जाए सुनेरे, इनको पलट के दोनों तरफ पका लेंगे अच्छी तरीके से, एक बार ये सुनेरे हो जाएं, आराम से निकाल लीजिए तेल में से, रखेंगे इसको पेपर टावल पे ताकि एक्स्ट्रा ओइल सोख ले, तो अब ये फैलाफल फ्रिटर्स लगबग हो गए हैं, इनको निकालना है फ्राइंग पैन में से, निकाल देंगे ज़्यादा तेल पेपर पर, जब फ्राफल बनता है पारंपारिक रीट से, तो ये है एक वेगन खाना, अच्छा स्रोथ प्रोटीन का, ज्यादा करके जब आप मास नहीं खा रहे हैं तब, तो अगर आप हैं नो मीट डाएट पे, तो आपको आज ही इसे ज़रूर बनाना चाहिए,